सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं HDFC bank के बारे में। अब इस स्टॉक में आगे के लिए हमारे लिए क्या लेवल्स हो सकते हैं और साथ ही साथ जो डिविडेंड की पेमेंट की डेट है वो कब होने वाली है, यानी आपके अकाउंट में जो डिविडेंड के पैसे हैं वो किस दिन क्रेडिट होंगे, तो उसको लेके डिटेल निकल कर आई है, वो मैं आपको आज शेयर करने वाला हूँ आज की इस वीडियो में। अब डिविडेंड से रिलेटेड तो मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, बट काफ़ी सारे लोगों की फिर भी क्वेरी आ रही थी, तो इसी के लिए मैंने इसमें ऐड कर दिया उसको। तो चलते सबसे पहले देखते हैं कि HDFC bank के आगे के लिए हमारे लिए क्या लेवल्स हो सकते हैं। सो, अभी जो ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है वो ट्रेड कर रहा है सिक्सटीन हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ के आसपास। अब अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है, स्टॉक अपने सपोर्ट जोन के पास ट्रेड कर रहा है, यानी इस, इस जोन के पास ये जब भी आएगा ये यहाँ से रिवर्सल लेके ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो सपोर्ट के पास है। अब इसमें हमारे लिए पहला टारगेट हो सकता है सिक्सटीन हंड्रेड एंड फोर्टी एट का पहला टारगेट हो सकता है। उसके बाद अगर ये सिक्सटीन फोर्टी एट को ब्रेक करता है तो उसके बाद हमारे लिए आगे सिक्सटीन एट्टी सेवन का लेवल निकल के आएगा, जो कि होने वाला है ये वाला। अब यहाँ से स्टॉक अगर वीकनेस दिखाता है थोड़ी और नीचे की तरफ आता है और इस जो सपोर्ट जोन को ये सस्टेन नहीं कर पाता तो फिर यहाँ से हमें एक फॉल देखने को मिल सकता है और स्टॉक और फिर स्टॉक हमें थोड़े टाइम के लिए और नीचे जाता हुआ दिख सकता है। और उसके लिए जो डाउन साइड में हमारे लिए पहला टारगेट निकल के आएगा वो होगा फिफ्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का। ये ब्रेक हो जाता है तो दूसरा टारगेट निकल कर आएगा फोर्टीन एटी सेवन का। सो अब देखना ये होगा कि आगे स्टॉक कैसे परफॉर्म करता है और क्या-क्या चीज़ें हमें इसमें आगे देखने को मिलने वाली हैं। अब बात कर लेते हैं स्टॉक के डिविडेंड की कि स्टॉक में जो डिविडेंड है उसकी पेमेंट कब होने वाली है। अब जो इसकी एक्स डेट है वो आप देखोगे तो यहाँ पे टेंथ मई टू थाउजेंड फोर्टीन की दिखा रहा है, तो यानी मई में इसकी एक्स डेट थी और अभी तक डिविडेंड की पेमेंट नहीं हुई है। मेरे पास भी HDFC bank के शेयर्स पड़े हुए हैं बट मेरे को भी अभी तक पेमेंट नहीं मिली है। तो इसके लिए मैंने रिसर्च करी थी कि इसमें जो पेमेंट की डेट है हमें कब मिलेंगे डिविडेंड के पैसे हमारे। तो सबसे पहले तो देखो मैं बताता हूँ कि कौन से लोग इस वाले डिविडेंड के लिए एलिजिबल होंगे। तो जिन लोगों के डीमैट अकाउंट में शेयर्स टेंथ मई 2024 को थे वो लोग एलिजिबल होंगे डिविडेंड्स के लिए। अब आपने एक दिन पहले खरीदा हो, दो दिन पहले खरीदा हो या एक साल पहले खरीदा हो, बट अगर टेंथ मई 2024 को अगर आपके डीमैट अकाउंट में शेयर्स थे तो आपको डिविडेंड का पैसा मिल जाएगा। और उसके बाद आपने कभी भी बेचा हो, दस के बाद ग्यारह बारह को ही अगर बेच दियो तो भी आपको डिविडेंड का पैसा मिलेगा, क्योंकि आपने एक्स डेट वाले दिन शेयर्स अपने डीमैट अकाउंट में रखे हुए थे। और इसमें जो डिविडेंड का अमाउंट अनाउंस हुआ था वो हुआ था नाइनटीन पॉइंट फाइव रुपीज़ का। तो इसकी जो पेमेंट की डेट होने वाली है वो होने वाली है ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की। तो मैंने इसमें काफ़ी रिसर्च की कि इसकी पेमेंट की डेट कब होने वाली है, किस तारीख को अकाउंट में पैसे आएंगे, तो वो होने वाली है ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की, यानी ट्वेल्थ ऑफ अगस्त को आपके अकाउंट में पैसे क्रेडिट कर दिए जाएंगे डिविडेंड्स के। और अगर आप लोग यहाँ पे भी देखोगे तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है कि एक्स डेट जो थी हमारी वो थी टेंथ मई टू थाउजेंड की, अमाउंट जो था 19.5 रुपीज़ था और पेमेंट डेट जो होने वाली है वो होने वाली है मंडे ट्वेल्थ अगस्त 2024 की। मैंने पिछली वीडियो भी बनाई थी इसके ऊपर और इसमें थोड़ा सा एक्सप्लेन करा था आपको, बट काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि पेमेंट डेट तो टेंथ मई की थी ना, तो ये टेंथ मई की नहीं थी, ये एक्स डेट थी। पेमेंट डेट यहाँ पे जो है वो ट्वेल्थ अगस्त की होने वाली है। एक्स डेट वाले दिन कभी भी आपके अकाउंट में पैसे नहीं आएंगे, वो एक्स डेट होती है कि आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्रॉस कर लोगे अगर आपने एक्स डेट वाले दिन शेयर्स अपने अकाउंट में रख लिए तो। सो यही थी पूरी video HDFC bank share के बारे में। ऐसी अगर आपकी किसी और स्टॉक को लेके भी क्वेरी है तो मेरे को कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी और ऐसी और वीडियोज़ देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।